Hello everyone, welcome to RARA lifestyle. दोस्तों आज मैं बना रही हूँ rajma. rajma कई प्रकार के होते हैं। मैंने यहाँ पर ये जो ब्लैकिश रेड कलर में जो आते हैं ये कलर लिया है और ये सबसे ज़्यादा हेल्दी होते हैं, इसीलिए मैंने इनको लिया है। और इनको बनाने के लिए इन्हें वैसे तो दोपहर में खाना चाहिए, rajma चावल बहुत ही टेस्टी लगता है दोपहर के समय। और इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसे भिगोने वाली हूँ। आप चाहें तो रात भर के लिए भिगो करके छोड़ दें तो rajma ज़्यादा बढ़िया बनता है। वैसे तो छः से सात घंटे में भी ये भीग जाते हैं, लेकिन प्रॉपरली आप इसे रात भर छोड़ दें। उसके बाद मैंने लिया है कुकर और मैंने उसमें डाला है तीन गिलास पानी। और ये rajma जो है मैंने डाला था इसमें डेढ़ सौ ग्राम और इसमें डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। आप चाहें तो इसमें नमक अपने अनुसार ही डालें और चाहें तो हल्की सी हल्दी डाल सकते हैं यदि आपको बहुत ज़्यादा इसको थोड़ा कलरफुल बनाना है, बट मैं यहाँ पे हल्दी का यूज़ नहीं करूँगी। और इसको मैंने बॉईल कर लिया है। लेकिन एक चीज़ बता दूँ, ये बॉईल तो होते हैं पर कम से कम दस से पंद्रह सीटी में बहुत अच्छे से बॉईल हो पाते हैं, अदरवाइज़ थोड़े कच्चे रह जाते हैं। तो फिर ले लिया है मैंने लहसुन, हरी मिर्च और प्याज, जिसको कि कट कर लिया है। आप चाहें तो इसे पीस सकते हैं, लेकिन कटा हुआ ज़्यादा अच्छा टेस्ट देता है। और इसमें मिलाऊंगी मैं हींग एक चुटकी और दो तीन तेज पत्ता एंड थोड़ा सा टमाटर काट के अलग रख लिया है। और अब मैं इसे फ्राई करने वाली हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से। तेल गर्म किया है एक से डेढ़ चमचा और इसमें मैंने ये सारी चीज़ें डाल दी हैं, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, तेज़पत्ता और हींग। और अब मैं डाल रही हूँ ज़ीरा, क्योंकि ये ऊपर से हमेशा डालती हूँ ताकि ये जले नहीं और टेस्ट भी अच्छा रहे। पहले डालने पे तेल अगर गर्म है तो जल जाता है। और अब मैंने इसमें डाली है खड़ी लाल मिर्ची, जो कि चार से पाँच साबुत मिर्च डालने से बहुत बढ़िया स्वाद आता है। और अगर आप इसे पहले डाल देंगे तो ये जल सकती है। प्याज को भुनने पर मैंने इसमें हल्का सा जो है धीरे से इसमें डाला है टमाटर, क्योंकि टमाटर बहुत ज़्यादा उछल के उसकी जो बूंदें होती हैं वो हाथ पे लग जाती हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, सब कुछ आधा आधा चम्मच। और ये है हल्की सी हल्दी, एक से डेढ़ चुटकी। आप चाहें तो हल्दी बिल्कुल स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें हल्का सा जीरा पाउडर एंड गरम मसाला डाला है मैंने, एक एक चुटकी ही। और इसमें हल्की सी खटाई ऊपर से एक चुटकी खटाई डालने के बाद में मैंने इसमें बहुत ही बैलेंस्ड मात्रा में लिया है rajma पाउडर। और ये आप एक से डेढ़ चम्मच ही डालें, ज़्यादा नहीं। और अब ये पूरा मसाला बॉईल हो गया है। इसको अच्छे से मैं उसी पानी को मिला रही हूँ इसमें जो rajma बॉईल करते समय जो है उसमें होता है। और rajma वाला पानी मिला करके मैंने इसको अच्छे से बॉईल कर दिया है और ये अच्छे से खौल जाएगा। आप चाहें तो पूरा पूरा rajma जो है इसके अंदर डाल करके पाँच मिनट पका सकती हैं। अदरवाइज़ आप rajma को साइड में रख के जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, ये जब इसमें बॉईल आ जाए तो आप इसमें इसको अच्छे से आ, मिक्स कर दीजिए rajma में। और ध्यान रखिएगा टेस्टी जब ही लगेगा जब आप इसको बढ़िया उबालेंगी। अगर ये हल्का सा भी टाइट रहेगा तो अच्छा नहीं लगता है। और उसके बाद ये पूरा मसाले वाला जो तड़का था मैंने इसमें मिक्स कर दिया और आप देख सकती हैं ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से मिक्स हो गया है और इसमें लग गया है तड़का। आप इसे रोटी और चावल के साथ सर्व कर सकती हैं। दस मिनट बाद रखने पर इसकी कंसिस्टेंसी और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये rajma की सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अब ये परफेक्ट rajma बनके तैयार हो गया है दस मिनट बाद और बहुत टेस्टी लगता है। तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much, bye bye.